आपने कुश्चन कर रहा है यह 11 पिर कैसे चलेगा देखो मैं तो फास्ट फास्ट तभी ग्लास रखने का फाइदा है जब आप फूम वक्क को करूँ अधर्वाइस कोई फाइदा नहीं है फिर तो वही कहान ही हो जाएगी सिंपल मैं तो यह चाह रहा हूँ कि दो कुश्चन मैं करूँ चाहरा आपका करूँ हो जल्दी से जल्दी खतम हो से ले बस फिर आगे हम कुछ प्लान कर पाएँ आप झाल झाल देखते हैं इसमें एक new point सीखेंगे question के बीच में देखेंगे रिवर्बुक दिखाईए मुझे एक तोरिखेंगे Julie रिवर्बुक देखेंगे झाल अब देखते हैं, चलिए, क्या कहता है, कि आगरा हेड आफिस, सप्लाइ गुड्स ब्रांच अलवर, यानि अलवर का कोई ब्रांच है, इन्वाइस प्राइस कहता है, कॉस्स प्लस 50 परसंट, अगर कॉस्स प्लस 50 परसंट है, और बाग की डिटेल हमें किस पर दिख रहा है, इन्वाइस पर, तो 33.33 परसंट या 1 by 3 कह सकते हैं, उसको, अना, आपको कभी भी नहीं बताएगा, कि यह डेटर सिस्टम है, यह स्टॉक डेटर सिस्टम, उसके रिक्वाइर्मेंट पर आपको पता चलेगा, कि क्या है, ठीक है, सबसे पहले उपनिंग स्टॉक दे रखा है, 66,000, तो मैं यहां लिख लेता हूँ, टू, ओपनिंग स्टॉक, यह भी आईपी पे है, तो हम सिंपल लिखते जा रहे हैं, इसके बाद डेटर दे रखा है, तो डेटर अकाउंट में लिख लेता है, टू, बैलेंस बीडी, कितने हैं, 22,000, इसके बाद पैटी कैश का बैलेंस है, तो हमें एक पैटी कैश का अकाउंट बना लिए, क्योंकि question में ऐसा बोला नहीं है, कि पैटी कैश अकाउंट आपको बनाना है, या फिर माइनेस प्लस करके calculation करके दिखा दो, ठीक है, तो इस पर अभी start लगा लेते हैं, बाद में देखें, goods received from head office, 24,000, यहां आ जाएगा goods sent, ठीक है, goods returned to HO, तो बाए साइड में आ जाएगा, goods returned to HO के बाद है, यहां पर credit sales, cash sales, और sales return, ठीक है, तो cash sales, credit sales, cash sales कितने का है, 80, और credit, cash एक लागच छीह जा रहा है, एक लागच छीह जा रहा है, और credit कितने का है, 80, और credit sales, तो एक डेटर में भी आएगा, two credit sales, कितने, आगच sales return है, तो यह डेटर में भी जाएगा, sales return, कितने रुपए है, और यह, इसके वज़े से, हमारा, stock भी बढ़ जाता है, जैसे डेटर ने मापस किया, तो sales return, लास्ट क्लास में देखा था, बताया था, इसके उपर कोई looting बगए रहा है, generally, देख लेंगे, नहीं निकलता है, वैसे selling price पर return है, तो निकालेंगे है, भी देखते हैं, allowances to customer, यानि customer को discount दिया, selling price से already adjust in the invoice price, चलो इसके उपर एक बार discussion कर लेंगे, फिर डाल देंगे, हलाकि मैं लिख देता हूँ, कि यहाँ जाएगा हमारा, by, allowance कहलो या discount कहलो, कितने रुपे हैं, ठीक है, इस पर भी discuss कर लेंगे, cash received from debtor, यहाँ जाएगा, 93,000, discount allowed to debtor, इधर आजाएगा, यह वाला discount लागा है, कितने रुपे हैं, 24,000, expense, expense paid by head office, rent, salary, तो यहाँ तक हम trading समझ लेते हैं इसको, इसके नीचे पी एंडल समझ लेते हैं, तो सबसे पहले to rent, rent कितना है, 24,000, and salary, that is 24,000, और petty cash, petty cash अभी नहीं आएगा, इसके तो calculation जाएगी, closing stock है, 69,000, अब petty cash को हम सर्गल कर लेते हैं, शुरू में इतना था, कितना 500, और हमारे पास, पैटी cash expense कितने का हुआ, 2000 का, और closing में ये है, तो अगर मैं petty cash की बात करूँ, तो यहाँ पर जो expense होता है, उसे लिखते हैं, है न, तो यहाँ पर जो आएगा petty cash, क्योंकि expense वाला हिस्सा, question खुद बता रहा है, अगर expense ना देके, यहाँ पर यह लिखा होता, cash receive, यहाँ फिर petty cash expense receive, तो जब हम account बनाते, यहाँ BD डाल देते, यहाँ CD डाल देते, यहाँ पर receive डालते हैं, यहाँ consume निकलता, जबकि अब खुद बोल रहा है, यह expense consume है, तो ऐसे situation हमें, कोई calculation करने के वशकता ही नहीं है, सीधा petty cash हमें यहाँ पर कितना लिख देंगा है, 2000, यहाँ तक देखिए, बताईए, पस इसमें allowances समझाना है, petty cash समझ में आया, ठीक है, और अगर हम petty cash expense account बना भी लेते हैं, तो हमें क्या पता चलेगा, अब देखो क्योंखी, क्या क्या गीवन हैं, मैं यहीं बना देता हूँ, एक छोटा सर, कुछ बच्चे कहेंगा सर, कभी बनाना है, कभी नहीं बनाना, पता नहीं चलए रटाता, टू बैलेंस, बीडी पता चलता, ओबनिंग बैलेंस, कितना दे रखा है, पान्सो, पाई सीडी, सौ रुपे, बाई एक्स्पेंस, कहलो कंज्यूम, कहलो कितने, तो नाव फाइनली, हमें आरे पास, जो नजर आएगा, वो आएगा, इधर की साइड, और वो कैश में, जो हो से रिसीव किया होगा, तो 2100, 1600, अब इसका इस्तमाल, हमारा कहीं नहीं होता है, यहाँ पर, इस वाले अकाउंट में, सिर्फ इसका इस्तमाल किया जाता है, समझे बात, चलिए, अगला है, अलॉइंसे स्टू कस्टूमर, सेलिंग प्राइस, अल्रेडी अडजेस्टिद इन्वोइस प्राइस, चलो एक चीज और रहे गया, यह जो डिसकाउंट है, यह यहाँ भी आजाए का डिसकाउंट, भूल गयते हैं, कितने का डिसकाउंट है, अलॉइंसे स्टू कस्टूम, स्टूम है यह एक बार दिखाना, वो कस्टूम है, कस्टूम है, दिखाना, अलॉइंसे स्टूमर, अलॉइंसे स्टूमर, अच्छा, महाँ कर लगा ते में स्प्रिंट है, देखो, होता क्या है जर्रली, यह माला के ब्राच है, एक हम ब्राच कर लेते हैं, यह ब्राच है, और ब्राच का जो स्टॉक अकाउंट है ला, अगर कुछ भी चीज़े हम सेल्स करेंगे, तो बाई साइड में जाएगा, ठीक है, कोई भी सेल्स करेंगे तो, बाइ साइड बन जागा चाहे cash sales हो चाहे credit sales हो अगर कोई sales return है ना तो इसको हम two side में sales return लिखने से होता कि है automatic minus हो जाता है इसलिए हमने पीछ आले question में two side में लिखा है समझ में आ रहा है क्यों लिखा है अब नाव कुछ allowances होता है हैं जैसे माल लेते हैं कि 1000 का सेल्स था और 1200 का सेल्स था तो एक कस्टमर था उसने मुझसे जिद करके डिसकाउंट ले लिया 200 रुपए का और अगर वह सेलिंग प्राइज में अड्जस्ट कर दिया है तो इसका मतलब 200 का डिसकाउंट ले लिया तो हमने वहां पर 1200 रिकॉर्ड ना करके कितना रिकॉर्ड किया होगा एक हजार यानि अब मैं बूलूंगा कि जो 200 रुपए का डिसकाउंट लिया है अल्डेटी अड्जस्ट इन्दा सेलिंग प्राइज क्या हो चुका है सेलिंग प्राइज में नहीं है समझो 200 रुपए और बढ़के आता इस वजह से मैंने यहां पर चलो एक डेटर अकाउंट बना लेते हैं कि यहां पर क्रेडिट सेल्स अगर जो मैं 1,000 लिख रूँ देंको वैसा डिसकाउंट जो कुस्टमर को देते हैं वह तो डेटर में आ आना चाहिए अगर मैं यहां पर बारासू लिख्ए फिर मैं यहां अजल समझ में आता है कि 1,000 अ अपने दिखाया लेकिन अगर मैं यहां पे 1200 न लिखके डारेक्ली ही 1000 लिख दू तो क्या मुझे फिर से 200 दिखाने के वशकता है नहीं है क्योंकि इसमें already registered है तो एक तरफ से हमारा sale कम हो गया इसलिए हमने यहां पे क्या दिखा दिया allowances दिखा दिया buy side में देट इस 200 रुपए का एक्स्ट्रा तो हमारा sale compensate हो गया और debtor में क्यों नहीं गया क्योंकि already कहां से minus करा हुआ है credit sales में से already या sales जो whatever कहलो registered है तो इसलिए हमने इसकी entry कहां करी सिर्फ मात रेक जगा और that is कहां चले गया हमारा error allowances समझा ही बात आपको तो एक तरीके से यह sales का ही हिस्सा है यह मानना है ठीक है चलिए अब loading निकालने का काम कर ले अगर loading निकालने की बात करें तो opening stock पे और आपने बोला एक बटा तीन कैसे होगा मैंने टेबल लिखवाय था तो वहां पर आया था हमारा टेबल में 33 इसको ऐसे भी बोल सकते हो इसको ऐसे भी बोला जा सकता है और इसको एक बटा तीन भी बोला जा सकता है जब इस fraction को हम solve करेंगे न तो हमें result यह मिलता है ठीक है गुट सेंट पर भी निकाल ले गुट सेंट पर कितने दो चार पर एक बटा तीन करेंगे तो यह आगे 68,000 यहां पर निकालेंगे किस पर स्टॉक रिजर्व क्लोजिंग पर क्लोजिंग पर क्लोजिंग 69 है सर गुट्स रिटेन पर भी निकल जाएगा जोए हो को वापस किया है कितने गुट्स रिटेन अच्छे हजार तो डिवाइट तीन दो हजार आगा है अब हम अकाउंटिंग क्लोज कर देते हैं पहले इसको क्योंकि यहां से कुछ ना कुछ तो निकल जाएगा एक लाख छे हजार देखे तो यह यह टोटल आए 27 सब माइनस करते हैं यहां पर तीन हजार निकल के आ रहा है उस तीन हजार को मैंने कहा इधर जब भी आंसर निकलेगा तो शॉटेज के नाम से डाले अफसर यह शॉटेज क्या होता है सौटेज एक तरीके से जैसे कि हमारे पास गुड्स होता नहीं है और हम सेल्स में दिखा देते हैं गुड्स है नहीं कई वर कस्टमर ने मेरे से फोन पे बात किया कि यह मिल जाएगा और मुझे पता ही नहीं दुकान में कि वह समान है नहीं है मैंने भूला हाँ ठीक है पैसे दे दो तो उसने पैसे डाल भी दिये पेटियम में लेकिन एक्चुल में तो वह समान में पास उसको बुझेते हैं सौटेज पढ़े गया हमारा ठीक है ने और इसको एजन एबनॉर्मल लॉस ट्रीट करना इसके इंदर क्या ट्रीट करना आ होता है एक पार्ट उपर आ जाता है और रिमेरिंग नीचे आ जाएगा कर देखें को देखें को इस एक यह सब्सक्राइब ना इटिकत अ जाए और देटर से कुछ निकाला नहीं है क्योंकि उससे कुछ जौरत भी नहीं है कि जीपी देखिए चौन सट हजारा रहे है कि जीपी चेक करिए कि पासट हजा और कुछ रहे है कि कि दो हजार स्टॉक रिजर्व ले लिए इस पर कि डेटर में से तो कुछ निकलेगा नहीं को कि उसको पूरा लेकर हाँ ठीक है ठीक है ठीक है यह नॉर्मल लॉस ऐसा ट्रीट करके यहां पर टू अलाउंस पूरा ले लेंगे कि नॉर्मल लॉस को पूरा दिखाते हैं तो यह पूरा दो हजार ठीक है दो हजार दो हजार चॉबस सूबस हजार दो हजार यह आगे उननत्यस दो सो दू चेक करिए अठाइस नहीं नहीं एक बासट हजार माइनस चॉबस सो चॉबस हजार अठाइस दो सो कुछ और रहे गया क्या सेल्स रिटन ले लिया डिस्काउंट ले लिया चार सुर्पे का क्या रहे गया पैटी एक्स्पेंस लिख लिए हमने पैटी एक्स्पेंस दो हजार है हाँ दो हजार है चॉबस सो चॉबस हजार सो रुप है दिखाओ एक बार चार सुपर क्या टिफ़र हो गया है यहां पर देखना यहां पर थोड़ा करेक्शन कर ले ना बुक में क्या है पैटी एक्स्पेंस रिसीव लिख दो यहां तो बनेगा बात ठीक है पैटी एक्स्पेंस अगर आप रिसीव लिखोगे तो यह इधर आ जाएगा यह पत्चिससो यह पत्चिससो और यह चावज सो 2800 चल प्रुटा प्रुटा पॉब यह फिर यह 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 झाल झाल